हे गाइस माई नेम इजे वेलकम बैक टू जेपी स्टूडियो दोस्तो आज के इस एपिसोड में मैं आपको मुबैल के लिए तीन एप्लिकेशन बताने वाला हो जिने यूज़ करके आप अपने अंस्टेबल वीडियो को बहुत इजी मैथड में स्टेबल कर पाऊगे दोस् के लिए कुछ ना कुछतो जुगाड़ करना ही पड़ेगा तो गाइस वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना और जो लोग ससक्राइब किये बिना वीडियो देखके चले जाता है उन लोगके लिए डंडा, ये ड्रहन वाला डंदा है ससद्राइब कर लेन तो दोस्तो थर्ड नंबर पे जो application है उसका नाम है power director और काफी सारे video editors को पता होगा यह application लेकिन दोस्तो इसके update के बाद इसमें stabilization tool add किया गया है यह काफी लोगों को नहीं पता और इसका use कैसे करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ तो दोस्तो यहाँ पर power director application को open कर लेना है यहाँ पे एक video को import कर लेना है फिर video पे click करना है और edit में जाना है और दोस्तो आपको सारे tools देखने को मिल जाएगे यहाँ पे आपको stabilize tool पे click कर लेना है आपकी video stable होना start हो जाएगी फिर आपको एक slider मिल जाएगा हमें उसे adjust करके video को अच्छे से stable कर लेना है दोस्तो second number पे जो app है उसका नाम है open camera और यह application power director से काफी अच्छा है क्यूंकि इसमें stabilize करने की जरुवत नहीं परती simply आपको कुछ settings कर लेना है तो यहाँ पे दोस्तो इस application को open कर लेना है फिर आपको settings में चले जाना है यहाँ पर आपको एक option मिल जाएगा video settings तो हमें video settings पे click कर लेना है फिर आपको second option मिल जाएगा video stabilization तो हमें इसे enable कर लेना है फिर दोस्तो आप इस application से कोई भी video को shoot करोगे अगर आप हाथ से भी shoot करोगे तो भी आपका glimbal type footage मिल जाएगा तो अगर आप video को यहाँ तक पॉच गयों तो मुझे पता है आपको video पसंदारी होगी इस video को जरूर से एक like कर देना क्योंकि आपके एक like से हमें बहुत motivation मिलता है दोस्तो चैनल को जरूर से subscribe कर लेना है क्योंकि आपको हमारी चैनल पर video graphic tips and tricks और editing tutorial काफी सारे मिल जाएगे जिने देखके आप बहुत कुछ editing में सीख सकते हो So guys first number पर जो app है Google Photos ये almost सभी के phone में available होगी क्योंकि ये pre-install दाती है दोस्तो ये application power director और open camera से ज़्यादा अच्चा stable करता है इसलिए मैंने इसे first number पर रखा है और ये आपके video footage को single click में gimbal type stable कर देगा सबसे पहले हमें उस video footage को लियाना है जिसे हमें stable करना है यहाँ पर आने के बाद video पे click कर लेना है और नीचे settings के option पे click कर लेना है फिर आपको stabilize का tool मिल जाएगा दोस्तों हमें यहाँ पर Stabilize पर क्लिक कर लेना है और आपका वीडियो फूटेज प्रोसेस होना स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों जितनी बड़ी वीडियो होगी उतना टाइम लगेगा स्टेबल होने में वीडियो शोटी होगे तो जल्दी हो जाएगा तो यहाँ पर दोस्तों यह वीडियो फूटेज स्टेबल हो गया है अब हमें उपर Save Copy पर क्लिक कर लेना है और आपका वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा तो बस यह थैंक्यों सो मच वीडियो को पूरा देखने के लिए तीनों ही अप्लिकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो एक लाइक कर देना चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना दोस्तो स्किन पर दिखाएगे वीडियो को भी एक बार जरू से चेक आउट कर लेना मिलते हैं दोस्तो अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई